नमस्कार, Prabhasakshi Podcast में आप सभी का स्वागत है। आज के इस Podcast में हम बात करेंगे कि पाक एयरफोर्स में है बवाल, बालाकोट एयरस्ट्राइक के बाद भारत में F-16 भेजने वाले अधिकारी समेत 13 अफसरों का क्यों कर दिया गया कोर्ट मार्शल। तो आइए सुनते हैं आज के इस Podcast को, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर ले, ताकि हर रोज़ आप ऐसे ही इंटरेस्टिंग और जानकारीपूर्ण Podcast सुन सकें। पाकिस्तान की वायुसेना में बड़ा उलटफेर देखने को मिला है। जानकारी सामने आई है कि वायुसेना के 13 शीर्ष अधिकारियों का कोर्ट मार्शल किया गया है। रक्षा पत्रकार वजाहत एस खान ने पाकिस्तान वायुसेना में मौजूद भ्रष्टाचार के बारे में एक खबर लीक की। इसके बाद पीएएफ ने जांच बिठाई थी। जांच के बाद 13 अधिकारियों का कोर्ट मार्शल कर दिया गया। इसमें वह अधिकारी भी शामिल है जिसने बालाकोट एयरस्ट्राइक के बाद पाकिस्तानी लड़ाकू विमान भारत भेजे थे। बालाकोट हवाई हमले के बाद सेवानिवृत्त एयर मार्शल जावेद सईद ने भारत के खिलाफ ऑपरेशन स्विफ्ट रिटॉर्ट शुरू किया। इस ऑपरेशन के तहत पाकिस्तानी F-16 लड़ाकू विमानों को कश्मीर भेजा गया था। भारतीय वायुसेना के विंग कमांडर अभिनंदन वर्धमान के साथ हवाई फाइट हुई। पाकिस्तान ने दावा किया कि उन्होंने दो भारतीय लड़ाकू विमानों को मार गिराया है। वहीं अभिनंदन ने अपने मिराज 2000 बाइसन से उनके F-16 फाइटर जेट को मार गिराया था। खबर यह भी है कि कोर्ट मार्शल का सामना कर रहे सभी 13 अधिकारियों में से 7 वरिष्ठ हैं। इन सभी अधिकारियों ने पाकिस्तानी वायुसेना प्रमुख ज़हीर बाबर सिद्धू के भ्रष्टाचार को उजागर किया था। सभी को गिरफ्तार कर लिया गया है। हालांकि कुछ रक्षा विशेषज्ञों का कहना है कि ये सभी ईमानदार अधिकारी हैं, उन पर अत्याचार किया जा रहा है। कुछ ऐसे अधिकारी भी पकड़े गए हैं जो वायुसेना प्रमुख के ठीक बाद आते हैं। माना जा रहा है कि पाकिस्तानी वायुसेना प्रमुख अपना कार्यकाल बढ़ाने के लिए अपने प्रतिद्वंदी कनिष्ठ अधिकारियों से छुटकारा पा रहे हैं। इस खुलासे के बाद अब वायुसेना प्रमुख मुश्किल में पड़ गए हैं। इन पर हथियारों की खरीद में धांधली का आरोप है। कुछ दिन पहले पाकिस्तानी सेना के अधिकारियों ने मिलकर वायुसेना प्रमुख ज़हीर बाबर के खिलाफ श्वेत पत्र जारी किया था, जिसमें कहा गया था कि ज़हीर ने बहुत कम समय के लिए फाइटर जेट उड़ाए थे। ऐसे में उन्हें किस आधार पर वायुसेना प्रमुख बनाया गया। जब पाकिस्तानी पत्रकार वजाहत एस खान ने इससे कोर्ट मार्शल मामले का खुलासा किया तो वायुसेना ने इन अधिकारियों को गिरफ्तार कर लिया। इसके बाद पाकिस्तानी वायुसेना में खलबली मच गई है। आज के लिए इतना ही। अगले Podcast में किसी और मुद्दे पर देंगे विस्तृत जानकारी। जुड़े रहिए Prabhasakshi के साथ।